नमस्कार दोस्तों, Bank Nifty एनालिसिस की एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, Bank Nifty की फाइनल क्लोजिंग हमें मिली है 43,685 की और लास्ट डे की क्लोजिंग से Bank Nifty ने 372 पॉइंट ऊपर जाके यहां पे क्लोज किया है। मैं थोड़ा सा एक्टिव कम हूं क्योंकि आप लोग को पता है कि मैं छुट्टियों पे थोड़ा सा चल रहा हूं, लेकिन जब भी कोई इंटरेस्टिंग लेवल या बिल्कुल इंपॉर्टेंट लेवल लगता है कि मुझे यहाँ से एक मूव मिलना चाहिए तो वो लेवल मैं आप लोग को टेलीग्राम में अपडेट कर देता हूँ। ऐप में थोड़ा सा मैं अपडेट नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ऐप के लिए मुझे लैपटॉप थोड़ा सा चाहिए होता है, इसलिए मैं उसमें लॉगिन नहीं कर पाता हूँ। ऐप का जो एडमिन पैनल है उसका भी एडमिन पैनल जल्द ही मोबाइल का एडमिन पैनल हम तैयार कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल से 10-12 दिन के अंदर में मोबाइल एडमिन पैनल भी उसका तैयार होगा, तो मैं ऐप पे सारी चीज़ें करूंगा। एक चीज़ ध्यान रखिए, मैं धीरे धीरे पूरी तरह से आपको ऐप पे शिफ्ट करूंगा। मैं टेलीग्राम पे मैसेजेस धीरे धीरे करके कम करूंगा। वहाँ पे मैं अपने ऐप में जो हमारा ट्रेडिंग ऐप है art of trading, अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया तो उसको डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पर मैं पोस्ट डालते रहता हूँ, इंपॉर्टेंट लेवल, कुछ long term chart, medium term chart, short term chart वहाँ पे मैं पोस्ट करते रहता हूँ। उसके कुछ इंपॉर्टेंट लेवल रहते हैं वो मैं बताते रहता हूँ। तो वहाँ पे आप जाके गूगल प्ले स्टोर या एप्पल के आईओएस प्ले स्टोर में जा करके उसको डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे मैं काफ़ी सीरीज प्रोवाइड करते रहता हूँ। थोड़ा सा क्या होता है, ये फंक्शन वंक्शन में जाने से थोड़ा सा तबीयत भी ख़राब हो जाती है। तो देखिए मुझे फीवर है, मैंने बारह एक बजे तक मैंने मार्केट को देखा ही नहीं, उसके बाद मैंने देखा तो मुझे इंटरेस्टिंग लेवल लगा तो मैंने आप लोग के लिए अपडेट कर दिया और वहाँ पे वो मैंने भी एक छोटा सा वहाँ पे ट्रेड लिया था। तो वो ट्रेड की डिटेल भी मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो जो art of trading वाले चैनल पे डालूंगा तो उस पर डालूंगा, तो उसको भी थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए। देखिए मैं आप लोग को सिखाने की कोशिश करता हूँ, मैं ये यहाँ पर नहीं बताता हूँ कि आप ट्रेड लो, मैं आपको साइकोलॉजी, माइंडसेट, सेटअप कैसे वर्क करता है, क्या चीज़ें हैं, ये सब सारी चीज़ें मैं बताने की कोशिश करता हूँ। लेकिन देखिए फिर भी हल्का हल्का फीवर है, फिर भी मैं आप लोग के लिए ये वीडियो बना के यहाँ पर ला रहा हूँ, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए कल की वीडियो में मैंने यही बताया था कि ध्यान रखिएगा हम हर डिप पे बाई करने की कोशिश करेंगे। जब भी डिप मिलेगा वहाँ पे कोई इंटरेस्टिंग कैंडल स्टिक बनती है, कोई रेंज बनती है, कोई फिबोनाची रिट्रेसमेंट वहाँ पे बनता है, तो वहाँ पे हम बाइंग करने की कोशिश करेंगे क्योंकि बाई ऑन डिप है। मैं सेल तभी करूँगा जब ये 42,800 के नीचे क्लोज करेगा, उसके बाद मेरा भी थोड़ा सा निगेटिव होगा। ये ध्यान रखिएगा, मैं बार बार आपको बताते रहता हूँ कि सेल में अगर जाना भी इंट्राडे में कोई सेल लेवल आपको दिख भी रहा तो क्वांटिटी 25% आप लोग को करनी है, लेकिन आप लोग वो चीज़ें समझते नहीं हो। आप लोग सेम ही एक ही ढर्रे से चलते रहते हो, एक ही चीज़ें करते रहते हो, 100 क्वांटिटी इधर भी 100 क्वांटिटी उधर भी, मार्केट का ट्रेंड कैसा भी हो, साइडवेज हो, अप ट्रेंड हो, डाउन ट्रेंड हो, क्वांटिटी एक ही ट्रेड करनी है। कहाँ पे रिस्क मैनेज करना है, कहाँ पे मनी मैनेज करना है, कहाँ पे क्वांटिटी को बढ़ा के ट्रेड करना है, कहाँ पे क्वांटिटी को कम करके ट्रेड करना है, ये सारी चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी। सिर्फ सेटअप से कुछ नहीं होता है। सेटअप के बाद माइंड सेट, रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट हर वीडियो में बताते रहता हूँ। जब तक आप इसको फॉलो नहीं करोगे आपको यहाँ पे पैसा मार्केट लेके जाने नहीं देगा।
हो सकता है सुबह बहुत सारे लोगों ने ट्रेड किया हो और पैसा गंवा दिया हो, लेकिन बाद में जो अच्छा मूवमेंट मिला उस मूव को पकड़े ही नहीं, उस मूव को पकड़ने में आपको डर लगे है क्योंकि आपने पहला ट्रेड लॉस कर लिया। अगर आपने इसी तरह से किया है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। कल की वीडियो में मैंने एक चीज़ और बताई थी कि अगर मार्केट चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ के बीच में थोड़ा सा टाइम बिताता है और टाइम बिताने के बाद ऊपर निकलता है तो यहाँ पर एक अच्छी मूवमेंट आपको मिल सकती है। और मैंने जो टारगेट दिया था सात सौ पचपन का, लगभग लगभग उस टारगेट को Bank Nifty ने यहाँ पर अचीव कर लिया है और जो हमारा पोजिशनली टारगेट था वो भी Bank Nifty ने अचीव कर लिया है। तो अब जो हमारा एसएल होगा पोजिशनली वो मैं बार बार आप लोग को बताते रहे तो forty three thousand two, sorry हाँ, forty three thousand two twenty two की क्लोजिंग अब आपका एसएल होगा। देखिए ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बताया था, पहले यहाँ पे आप लोग को बताया था Bank Nifty को, फिर यहाँ पे मैंने Bank Nifty बताया कि अगर ये forty one thousand six sixty six के नीचे क्लोज नहीं करेगा तब तक ये बाय ऑन डिप ही रहेगा। और इसके बाद से देखिए कंटिन्यू ये मूव चल रहा है। इस मूव में अभी आपको यहाँ पे सिर्फ स्टॉप लॉस ट्रेल करने की जरूरत है। इस स्टॉप लॉस के नीचे अगर ये क्लोज करेगा ना तभी आप पोजीशन से एग्जिट कीजिएगा, नहीं तो इस पोजीशन को लेके रखिएगा। मेरे ख्याल से जो टारगेट हमने बताया है forty three thousand eight eighty eight का मैंने टारगेट ऑलरेडी बताया हुआ है। अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो फिर नए टारगेट के बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले ये टारगेट अगर हमारा अचीव हो गया फिर उसके बाद हम नई बातें करेंगे। अब चलिए फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे देखते हैं कि फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे फ्राइडे के सेशन में हम Bank Nifty को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं और क्या हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होंगे। अब मैंने 15 मिनट का यहाँ पे चार्ट लगा लिया है। दोस्तों अगर आप भी हमारे लर्निंग ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक के जरिए जाके आप Zerodha, Angel Broking, Upstox, Lions Blue, Fire ऐसी डायरेक्ट में किसी एक के साथ डीमेट अकाउंट ओपन करके आप हमारे लर्निंग ग्रुप से जुड़ सकते हैं। देखिए कल की वीडियो में मैंने ये बताया था, कल वाली वीडियो में, कि यहाँ पे देखिए जब भी मार्केट डिप देगा, मार्केट में कोई करेक्शन यहाँ पे ओपनिंग में ओपन होगा तो पहली कैंडल पे आप नज़र बना के रखिएगा या फिर पहली कैंडल ओपन होने दीजिएगा आराम से, उसके बाद यहाँ पे होल्ड कीजिएगा। देखिए पहली कैंडल के अंदर में यहाँ पे देखिए चार पाँच कैंडलें बनी और जैसे मार्केट ने उस लेवल को ब्रेक किया, मार्केट उस लेवल पे कभी आए नहीं, धीरे धीरे करके प्राइस बनाते हुए ऊपर की साइड में निकला। ऐसे ही परसों वाले सेशन में भी मार्केट ने इसी तरह किया। मंगलवार में यहाँ पे देखिए ओपनिंग होता है, ओपनिंग के बाद हैमर कैंडल बनाता है और धीरे धीरे करके ऊपर जाता है और जब नीचे आता है तो अपने इस लो को रिस्पेक्ट करता है। मैं यही चीज़ें आप लोग को समझाने की कोशिश करता हूँ कि जब यहाँ पे जब अप ट्रेंड में मार्केट गिरता है ना तो इंतजार कीजिए, जब भी कोई कंडीशन ऐसी दिखे बाइंग वाली वहाँ पर आप छोटा सा एसएल लगा के एंट्री कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा मूवमेंट आपने सुबह, अगर किसी ने सुबह पकड़ा होगा तो एक अच्छा मूवमेंट पकड़ा, लेकिन ये स्लो मूवमेंट था धीरे धीरे करके। लेकिन मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डर इसलिए लग रहा था क्योंकि ये फोर एट्टी वाला जो लेवल था यहाँ पे मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था कि फोर एट्टी के पास ये किस तरीके से चलता है और मेरा जो इंपॉर्टेंट लेवल था वो था forty three thousand five fifty five. मुझे इसके ऊपर उम्मीद थी कि इसके ऊपर एक अच्छी मूवमेंट मार्केट एक्सपायरी के दिन में देगा और देखिए यहाँ पे एक बहुत बहुत अच्छी मूवमेंट दिया है। इसकी डिटेल्स वीडियो मैं art of trading वाले चैनल पे अभी डालूंगा तो उसको भी आप लोग जा करके देख लीजिएगा। वहाँ पे मैं अपना ट्रेड बुक भी वहाँ पे दिखा दूंगा कि मैंने यहाँ पे ट्रेड कब लिया था, किस कंडीशन पे ट्रेड लिया था और क्यों लिया था, तो चीज़ों को थोड़ा समझने में आपको आसानी होगी। तो यहाँ पे देखिए एक ज़बरदस्त मूवमेंट करने के बाद मार्केट जाके क्लोज हुआ है forty three thousand six eighty five के आसपास में। अब ध्यान रखिएगा मार्केट अब ये मार्केट के लिए सपोर्ट का काम करेगा फाइव हंड्रेड। अब यहाँ पे ध्यान रखिए forty three thousand four forty four से लेकर के forty three thousand five फाइव ये एक सपोर्ट लेवल है। मार्केट अगर इस जोन में आएगा तो यहाँ पे बायर एक्टिव होंगे, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। लेकिन मैं बार बार समझाता हूँ कि बायर एक्टिव होने का मतलब नहीं मार्केट इसी कंडीशन में फ्लो आ रहा तो यहाँ पे आप घुस जाओगे। यहाँ पे कंडीशन बनने दिए, देखिए यहाँ पे कैसे कंडीशन बनी, मार्केट थोड़ा सा नीचे आया, कंडीशन बनाया, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ तो एक अच्छा मूवमेंट मिला। मार्केट अगर नीचे आए, यहाँ पे कुछ कंडीशन बनाए, रेंज बनाए या कोई हैमर कैंडल बनाए, अगर गैप डाउन ओपन होता है और यहाँ पे आप इसको बाइंग कर, कर सकते हैं तो टारगेट पहले आपको सेवन फिफ्टी फाइव और उसके बाद एट एट्टी एट के टारगेट यहाँ पे मिल सकते हैं। मार्केट अगर किसी कंडीशन में मान लीजिए गैप डाउन ना ओपन होकर इसी रेंज में कहीं पे ओपन हो, रेंज में इसी में रेंज में ओपन होता है तो यहाँ पे अगर मार्केट forty bank Nifty forty three thousand seven double two के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। टारगेट जो रहेंगे वो रहेंगे forty three thousand eight double one, forty three thousand eight eighty eight और उसके बाद forty three thousand nine seventy seven. ये तीन टारगेट Bank Nifty पे रहेंगे। अगर Bank Nifty रेंज में ओपन होता है, इसी तरह से कोई कंडीशन बनाता है, पाँच दस मिनट रुकने के बाद ये ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पे ये लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर bank Nifty gap gap up open हो जाए तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए, प्राइस एक्शन बनने दीजिए। मेरे ख्याल से फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास एक रजिस्टेंस लेगा Bank Nifty. अगर वो रजिस्टेंस में कुछ इस तरह की सिचुएशन बनाता है और सिचुएशन बनाने के बाद वहाँ पे गैप ब्रेकडाउन देता है तो वहाँ पे एक छोटी सी अपॉर्चुनिटी आपको सेल साइड में मिल सकती है। लेकिन क्वांटिटी मैं बार बार बोला हूँ ट्वेंटी फाइव पर कोई भी सेलिंग अपॉर्चुनिटी, कोई कैंडल स्टिक दिखे, कोई रेंज दिखे, अगर उसको आप सेल कर रहे हो तो ट्वेंटी फाइव परसेंट क्वांटिटी ही आपको सेल करना है। यानी रोज की जो क्वांटिटी मान लो आप सौ बाइंग करते हो तो आपको सेलिंग में यहाँ पे ट्वेंटी फाइव ही करनी है। जरूरी नहीं है, नहीं समझ में आ रहा छोड़ दो, बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढो। मार्केट नीचे की साइड में आए और इस तरह की रेंज बनाए तो वहां पे कंफर्म आप बाइंग करो। तो इस तरह की चीजें करेंगे तो मार्केट आपको पैसा देगा। मार्केट आपको सिर्फ सेटअप का पैसा नहीं देगा, साइकोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है बहुत सारे लोगों ने, मैंने यहाँ पे बताया था कि forty three thousand five fifty five के ऊपर एक शॉर्ट कवरिंग मूव आएगा, क्वांटिटी छोटी रखना, क्योंकि एच डी एफ सी बैंक उस समय शायद उन्नीस बीस के आसपास चल रहा था, वो हाई को ब्रेक नहीं कर रहा था। और देखिए 55 के बाद एक बहुत इंटरेस्टिंग पैटर्न 55 के आसपास बना था, वो मैं art of trading वाले चैनल में बताऊंगा, तो वहां पे जाकर के आप लोग वीडियो को जरूर देखिएगा। और उसके बाद एक ज़बरदस्त मूवमेंट हमें यहाँ पे मिली। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।